हे गाइस welcome और इस वीडियो में बात करेंगे अपने तीसरे टेम्पलेटिंग इंजन जिसको बोलेंगे EJS और अगर मैं अपने पैकेज डॉट जेसन में जाकर देखूँ तो ऑलरेडी इस पैकेज को हमने इंस्टॉल कर रखा है और वर्जन है 3.1.8 अगर आपने नहीं इंस्टॉल किया तो आप इसको इंस्टॉल कर सकते हैं। बेसिकली आपको टर्मिनल पे जाना है और जैसे हमने बाकी पैकेजेस इंस्टॉल किए वैसे ये भी कर सकते हैं। एन पी एम इंस्टॉल और आपको टाइप करना है EJS इसके बाद हाइफन हाइफन सेव क्योंकि ये प्रोडक्शन डिपेंडेंसीज है राइट तो इस तरह करके हम इंस्टॉल कर सकते हैं। इन केस अगर आपने नहीं किया तो आप ये कर सकते हैं स्टेप परफॉर्म और ऑलरेडी हमने कर रखा है यहाँ पे मेरे केस में तो हम आगे बढ़ेंगे। अब मैं ऐप डॉट जे एस में जाऊँगा, ठीक है, क्योंकि अपने को बेसिकली हमें एक्सप्रेस को बताना पड़ेगा राइट, एक्सप्रेस ऐप को कि हम कौन सा टेम्पलेटिंग इंजन यूज़ कर रहे हैं। तो इसके लिए हमें यहाँ पर जो व्यू इंजन है राइट और एच बी एस, इसको एच बी एस हटाकर हमें क्या लिखना पड़ेगा, हमें यहाँ पे EJS लिखना पड़ेगा, EJS। अब E J S by default support करता है एक्सप्रेस को, इसी के लिए हमें, इसके लिए हमें अलग से जैसे हमने यहाँ पे कॉन्फ़िगरेशन लिख रखा है हैंडल बार्स के लिए, लिखने की कोई ज़रूरत नहीं है राइट। और हम इसी के साथ जो भी हमारा इंपोर्ट्स है हैंडल बार के लिए वो हटा सकते हैं। और क्योंकि इनबिल्ट सपोर्ट है EJS के अंदर एक्सप्रेस का, तो हम डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं। और ये तो ऑलरेडी पता है हमें कि ये जस्ट हम बताने के लिए बत, लिखे कि लाइक हमारा जो टेम्पलेट है किसके अंदर है, कौन से फोल्डर के अंदर, राइट, सो व्यूज़ के अंदर है, ठीक है। इसी के साथ हम शुरू करेंगे अपना पहला फाइल क्रिएट करना। और बेसिकली ये व्यू पाथ हम यहाँ पे हटा सकते हैं क्योंकि इसको हम यूज़ नहीं कर रहे हैं एनीमोर यहाँ पे अपने प्रोजेक्ट में, राइट। तो इस फाइल में यूज़ नहीं हो रहा है तो हम इसको हटा सकते हैं, और जहाँ जहाँ यूज़ नहीं हो रहा उसको आप हटा सकते हो दूसरे फाइल से। अब मैं जाऊँगा अपने व्यूज़ में और एक नया फाइल क्रिएट करूँगा और इसका नाम दूंगा four nought four, four zero four dot E G S, right. तो four nought four dot E J S के लिए जो कंटेंट उठाना है page not found dot H T M L से उठाएंगे। तो बेसिकली मैं कंट्रोल ए कंट्रोल सी करूँगा और four nought four dot E J S में पेस्ट कर दूंगा, ठीक है। अब यहाँ पे बेसिकली फोर नॉट फोर में हमारा कोई भी एक्टिव नहीं रहना चाहिए, राइट, राउट, क्योंकि जब कोई मैच ही नहीं कर रहा तो एक्टिव कैसे रहेगा, तो इसलिए मैंने यहाँ से हटा दिया और यहाँ पे ऑलरेडी है ही नहीं, ठीक है, एंकर टैग में। और यहाँ पे जो पहला काम है वो क्या है, पेज नॉट फाउंड को हम डायनेमिकली आउटपुट करेंगे, राइट। यहाँ पे अगर देखा जाए तो जो EJS में हम सिंटेक्स फॉलो करने वाले हैं, राइट, वो काइंड ऑफ बहुत सिंपल होगा और बहुत नाइसर होगा। और अगर आपको याद होगा तो जो हमने पग टेम्पलेटिंग इंजन यूज़ किया था, राइट, उसमें अगर जैसे एग्जांपल के लिए शॉप डॉट पग, तो आप देख सकते हैं कि इसमें हम इफ़ के साथ एक्सप्रेशन में लिख पा रहे थे, जो कि हम dot H H B S में नहीं कर पा रहे थे, राइट। सेम अगर मैं shop dot H B S खोलूँ तो आपको सिर्फ एक ही की का वैल्यू आउटपुट कर सकते हो, या फिर ट्रू या फिर फॉल्स, एक्सप्रेशन नहीं लिख सकते। लिख सकते हैं अगर आप हेल्पर फंक्शन बनाएंगे तो, लेकिन मोस्टली यहाँ पे लिमिटेशन है, राइट। लेकिन EJS में ऐसा कुछ नहीं है, आप प्लेन JavaScript भी लिख सकते हो और बेसिकली जो भी पग टेम्पलेटिंग इंजन का फंक्शनैलिटी है वो इस, इस, EJS extend करता है। तो यानी कि सेम चीज़ हम यहाँ भी यूज़ कर पाएंगे with H T M L format, जैसा कि पग टेम्पलेट में बेसिकली पग सिंटेक्स यूज़ करते हैं। यहाँ पे हम H T M L version use करेंगे नॉर्मल, और pug basically minimised H T M L version use करता है।
अब अगर मैं इसको डायनेमिकली आउटपुट करना चाहता हूँ पेज नॉट फाउंड को, तो मुझे क्या लिखना पड़ेगा? अब आपको याद होगा कि बेसिकली हैंडल बार में आप डबल करली ब्रेसेस लिखते थे और यहाँ पे आप जो भी लिखना है लिख देते थे, राइट। ये तब एच, एच बी एस यानी हैंडल बार्स में। अगर आपको याद होगा उससे पहले पग टेम्पलेट में तो आप कैसे लिखते थे, राइट, हैश उसके बाद करली ब्रेसेस और इसके अंदर बेसिकली आप लिखते थे, राइट। लेकिन यहाँ पे क्या लिखना होगा, यहाँ पे सिंपल आपको स्मॉलर देन सिंबल पहले लिखना पड़ेगा आपको, उसके बाद परसेंटेज। और अगर सिर्फ आपको वैल्यू का आउटपुट यहाँ पे रखना है इस प्लेस होल्डर में तो आपको इक्वल टू, ठीक है, और उसके बाद आपको बेसिकली परसेंटेज और फिर ग्रेटर देन सिंबल के साथ उसको क्लोज कर देना है। और इसके बीच में आप लिखोगे पेज टाइटल। अब बेसिकली पेज टाइटल कहाँ से आ रहा है, ऑलरेडी जहाँ पे आप यूज़ करेंगे। अगर मैं बात करूँ अपने राउट्स में तो बेसिकली four not four app dot J S में हमने लिखा है इसके लिए, और बेसिकली पेज टाइटल यहाँ से पास हो रहा है, राइट। और बाय डिफ़ॉल्ट हम क्योंकि जो अभी टेम्पलेटिंग इंजन यूज़ कर रहे हैं EJS है, तो यहाँ पे अपने को four nought four dot E J S ही स्कैन करेगा। तो अभी भी सेम रेंडर मेथड और टेम्पलेटिंग इंजन से डेटा पास करने का भी तरीका सेम है, बस क्या चेंज हुआ है, लिखने का सिंटेक्स और टेम्पलेटिंग इंजन, ठीक है। तो पेज टाइटल और इसके बाद अपना पेज नॉट फाउंड, राइट, ये भी सेम रहेगा क्योंकि बेसिक हम एच टी एम एल ही फॉर्मेट यहाँ पे फॉलो करते हैं। इसके साथ ये रेडी हो गया। अगर मैं यहाँ पे जाऊँ और अगर ऐसा कुछ टेम्पलेट लिखता हूँ पाथ का नाम जो कि है ही नहीं, एग्जाम्पल ऐसे, तो आप देखेंगे पेज नॉट फाउंड आ रहा है, राइट, यानी कि बेसिकली ये सही काम कर रहा है, राइट। और हमारा कोई भी राउट लिंक भी एक्टिव नहीं है क्योंकि बेसिकली कुछ मैच नहीं किया, यानी आप कुछ भी आप लिख देंगे पेज नॉट फाउंड आ रहा है। और ये कहाँ से आ रहा है, ये हमारा four nought four dot E J S render कर रहा है। और अगर आप कंट्रोल you करके देखेंगे तो आपको same H T M L syntax दिखेगा। और यहाँ पे आप देख सकते हो पेज नॉट फाउंड आ भी रहा है, राइट, टाइटल में जो वैल्यू आना चाहिए। सो इस केस में ये काम कर रहा है, राइट। और अभी आगे देखते हैं अगला फाइल जो है हमारा कौन सा रहेगा, add product dot H T M L, right. इसको भी कॉपी करते हैं और फिर एक नया फाइल बनाएंगे लेआउट के अंदर, सॉरी लेआउट नहीं व्यूज़ के अंदर, बेसिकली लेआउट के अंदर हमारा लेआउट्स रहेगा, व्यूज़ के अंदर बनाएंगे। और यहाँ पे let's say add hyphen products dot, यहाँ पर जो एक्सटेंशन रहेगी E J S, right, copy paste कर देते हैं कंटेंट अपना यहाँ पे जो हमने add hyphen product dot H T M L से उठाया। ऐड प्रोडक्ट का जो यहाँ पे बेसिकली स्टैटिक या हार्ड कोडेड जो वैल्यू हटा देते हैं टेक्स्ट, इसके जगह पे हम डायनेमिक एंटर करेंगे या आउटपुट करेंगे। सिंटेक्स सेम रहेगा, so basically less than percentage equal to और फिर क्लोज भी ऐसे करेंगे। सो हमने क्लोज कर दिया यहाँ पे पेज टाइटल, राइट, क्योंकि ये डेटा हमें यहाँ मिल रहा है। इसके बाद बेसिकली बाकी चीज़ सेम रहेगा। और इसके बाद हम shop dot H T M L का भी बना लेते हैं। तो व्यूज़ के अंदर shop डॉट यहाँ पे EJS, राइट। अब यहाँ पे थोड़ा इंटरेस्टिंग है और अलग है क्योंकि बेसिकली यहाँ से हम कमेंट हटा देते हैं क्योंकि हमें यहाँ पे इफ़ और लूप दोनों चलाने हैं, यानी दोनों यूज़ करने, राइट। तो यहाँ पे पहले स्टार्ट करते हैं शॉप, यहाँ पे सेम डायनेमिक कंटेंट या वैल्यू आउटपुट करना है तो less than percentage equal to close कर देंगे, राइट, और ग्रेटर देन। अब यहाँ पे बेसिकली पेज टाइटल आएगा, ये जानते हैं क्योंकि यही की भेज रहे हैं और इसी पे हमारा डेटा रहेगा। यहाँ पे बेसिकली जैसा आप देख रहे थे, राइट, हम लूप और इफ़ स्टेटमेंट दोनों यूज़ कर चुके हैं किसमें, जो हमारा शॉप डॉट पर्ग है, राइट, यहाँ पे, और सेम हमने किया था एच बी एस में, तो यहाँ पे भी हम कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे सिंटेक्स थोड़ा कॉमन और ईजी रहेगा और नॉर्मली हम उसको जानते हैं सिंटेक्स को, काइंड ऑफ प्लेन JavaScript रहेगा तो हमें ईजी टू यूज़ रहेगा। तो shop dot E G S में जाते हैं और यहाँ पे हम इफ़ स्टेटमेंट यूज़ करेंगे, right. Basically shop dot E J S को कौन रेंडर करेगा, shop dot J S, right. इसके अंदर हम क्या क्या डेटा पास कर रहे हैं, ऑलरेडी प्रॉड्स कर रहे हैं, राइट। और इसमें क्योंकि हम EJS फाइल में सिंटेक्स यूज़ कर सकते हैं, एक्सप्रेशन यूज़ कर सकते हैं, तो हम यहाँ पे ही लिख सकते हैं। तो यहाँ पे लिखने का तरीका क्या रहेगा, सेम जैसे हम ऊपर लिख रहे थे, राइट। सो लेस देन, उसके बाद परसेंटेज, यहाँ पे इक्वल टू नहीं रखना हमें क्योंकि हम यहाँ पे कुछ आउटपुट नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे अपने को कंपेरिजन करना है, ठीक है। यहाँ पे सेम ऐसे बंद हो जाएगा। उसके बाद हम सिंपल जैसे प्लेन JavaScript में इफ़ स्टेटमेंट लिखते हैं वैसे लिखेंगे इफ़ ब्रैकेट, और यहाँ पे सिंपल जिसको कंपेयर करना है एक्सप्रेशन, बेसिकली यहाँ पे जो की आ रहा है प्रॉड्स आ रहा है, तो हम यहाँ पे यूज़ कर सकते हैं इस की को प्रॉड्स। और यहाँ पे अगर लेंथ, ठीक है, अगर ग्रेटर देन ज़ीरो रहेगा तो ही हम नीचे कंटेंट रेंडर करना चाहते हैं, राइट। यहाँ पे हमारा कर्ली ब्रेसेस भी आएगा ओपनिंग, राइट। और ये बेसिकली बंद कहाँ पे होगा, ये ग्रिड कहाँ पे ख़त्म हो रहा है हमारा, यहाँ पे। सो बेसिकली यहाँ पे हमें बंद करना पड़ेगा। सो सिंटेक्स सेम रहेगा, परसेंटेज और ऐसे, ठीक है। अब बेसिकली इसके अंदर हमें ऐसे बंद करना पड़ेगा, राइट। आप चाहे तो इसके अंदर एल्स स्टेटमेंट भी लिख सकते हैं। लेट्स से मैं यहाँ पे एल्स स्टेटमेंट लिखना चाहता हूँ, ठीक है। तो बेसिकली ओपनिंग, ये ऐसा क्लोजिंग, और यहाँ पे बेसिकली करली ब्रेसेस स्टार्ट हुआ है तो यहाँ पे एंड करना पड़ेगा, राइट, और एल्स का स्टार्ट करना पड़ेगा ऐसे, ठीक है। और इसके नीचे, इसके अंदर बेसिकली हम रैप कर देंगे एच टू को या एच वन, आप जो करना चाहें, प्रोडक्ट नॉट फाउंड, राइट। अब सेव करके देखते हैं काम कर रहा है कि नहीं। सो बेसिकली मैं जाऊँगा शॉप पे और बेसिकली प्रोडक्ट नॉट फाउंड काम कर रहा है। तो अभी अगर मैं ऐड प्रोडक्ट पे जाऊँ जिस पे ऑलरेडी हमने काम किया, तो यहाँ पे एक एरर आ रही है। बेसिकली ये कह रहा है कि ऐड प्रोडक्ट इसको व्यूज़ में नहीं मिल रहा है। ऐसा तभी होता है जब या फिर आपका फाइल नहीं, या फिर आप गलती से फाइल का ना, नाम गलत लिखती है। यहाँ पे बेसिकली मैं देख रहा तो यहाँ पे प्रोडक्ट्स है, यहाँ पे ऐड प्रोडक्ट रहना चाहिए।
क्योंकि बेसिकली सेम जो ऐड प्रोडक्ट है मैं कहाँ पे एडमिन डॉट जे एस में बेसिकली कॉल कर रहा है, राइट। सो ये नेम तो ये मैच करना चाहिए। अभी मैं रिफ़्रेश करूँगा, ये देखिए काम करने लगा। यहाँ से लेट्स से ऐड करते हैं लैपटॉप, ऐड प्रोडक्ट, और लैपटॉप ऐड हो गया, राइट। इमेज भी आ गई। अब शॉप पे हैं और ये देखिए रिफ्रेश करके देखते हैं शॉप पे काम कर रहा है, ऐड प्रोडक्ट शॉप, तो अपना डेटा दिखना चालू हो गया। अब एक चीज़ ये है कि ये जो if statement काम कर रहा है इसलिए डेटा दिख रहा है। अब अगला चीज़ पे भी काम कर सकते हैं, अ, अपने shop dot E J S जो कि लूप है, राइट। तो बेसिकली डेटा है प्रोडक्ट में लेंथ ज़ीरो से ऊपर है तो ये डिव, अ, क्लास ग्रिड वाला दिखना चाहिए, राइट। ये चीज़ रैप हो जो है रेंडर होना चाहिए। लेकिन यहाँ पे हम लूप भी यूज़ कर सकते हैं, right. Let's say product multiple products है, उस केस में अपना एक ही दिखेगा। और यहाँ ग्रेड बुक हम ऑलरेडी हार्ड कोड कर रहे हैं तो ये भी अपने को टाइटल से मिलना चाहिए जो कि हम आप देख सकते हो प्रोडक्ट में पुश कर रहे हैं, राइट, यहाँ पे। तो इसको भी यूज़ करते हैं। तो मैं जाऊँगा वापस shop dot E G S में और यहाँ पे लूप यूज़ करते हैं। इसके लिए भी यहाँ पे बहुत प्लेन सिंटेक्स है और बेसिकली अपने को रिपीट कौन सा करना है लूप में, ये आर्टिकल, राइट, क्योंकि यही चीज़ हमारा बेसिकली नए नए आर्टिकल्स ऐड होंगे जब प्रोडक्ट ऐड करेंगे आप तो। तो ये इसके जस्ट नीचे आ जाते हैं और यहाँ पे सिंटेक्स भी सेम है, स्टार्टिंग ऐसे ही करना है, सॉरी परसेंटेज, और इसके बाद क्लोज ऐसे करेंगे। और यहाँ पे बेसिकली आप prods dot for each use कर सकते हो जो नॉर्मल JavaScript का पार्ट है, नहीं तो आप फॉर ऑफ भी यूज़ कर सकते हो। सो बेसिकली वही यूज़ करते हैं, for let product of prods, ठीक है। यहाँ पे करली ब्रेसेस स्टार्ट होगा और बेसिकली हमें रैप करना है जिसको रिपीट करना है लूप में, तो बेसिकली आर्टिकल को। सो यहाँ पे आर्टिकल के नीचे तक रैप कर देंगे, सो परसेंटेज, राइट, और इस तरह बेसिकली क्लोजिंग टैग है ये इसका, और ये हो गया। और मैं थोड़ा जूम कर लेता हूँ, तो बेसिकली ये हमने कंटेंट भी रैप कर दिया, राइट। अब बेसिकली सिंपल सा JavaScript सिंटेक्स है फॉर लूप। अब प्रॉड्स में जितने भी डेटा रहेंगे, यानी कि ऑब्जेक्ट्स, इस एरे में जितने भी ऑब्जेक्ट्स होंगे और वो ऑब्जेक्ट्स एक एक करके प्रोडक्ट पे मिलेगा और इसको हम यूज़ कर सकते हैं यहाँ आउटपुट करने के लिए या प्रिंट करने के लिए। तो बेसिकली ये सिंटेक्स सेम है, आपको लिखना है लेस देन परसेंटेज और उसके बाद इक्वल टू लिखना है क्योंकि यहाँ पे इसी प्लेस होल्डर पे हमको वैल्यू आउटपुट करना है, राइट। और इसके बाद इसको बंद कर देना है परसेंटेज ग्रेटर देन। इसके बाद हमें क्या करना है, प्रोडक्ट, राइट, इसको यूज़ करेंगे और टाइटल। टाइटल क्यों? क्योंकि बेसिकली इस एरे में प्रोड्स में या प्रोडक्ट में बेसिकली आप देख सकते हैं एडमिन डॉट जे एस में लाइन नंबर 25 पे जो हमारा प्रोडक्ट एक एरे है इसमें हम पुश कर रहे हैं बेसिकली ऑब्जेक्ट और इसी ऑब्जेक्ट पे हमारा टाइटल भी है, राइट। तो इसको हम यूज़ कर रहे हैं यहाँ पे सेम। तो अभी चेक कर लेते हैं काम कर रहा है कि नहीं, रिफ्रेश करेंगे और ये लैपटॉप हो गया। और एक और प्रोडक्ट ऐड कर लेते हैं चेक करने के लिए ताकि लूप काम कर रहा है कि नहीं। Let's say free coffee, let's मैंने नाम दे दिया और ऐड प्रोडक्ट, यहाँ पे देख सकते हैं फ्री कॉफ़ी आ रहा है, यानी बेसिकली अपना लूप काम कर रहा है, राइट। तो हमारे if statement cover हो गया और दूसरा लूप कवर हो गया, राइट। काफ़ी सिंपल था JavaScript सिंटेक्स। एक चीज़ तो आपने ध्यान दिया होगा कि बेसिकली सबसे ईजी है, राइट, हमारे EJS। अगर आपने हैंडल बार्स देखा, पग देखा, राइट, इसमें आप क्या कर पा रहे हो, नॉर्मल एच टी एम एल आपको पता है और साथ में अगर JavaScript पता है तो आप बेसिकली टेम्पलेट लिख पा रहे हैं ईजिली, राइट। आपको अलग से एक, इंडेंटेशन या कुछ अलग सिंटेक्स जाने की ज़रूरत नहीं, बस आपको इस सिंटेक्स का ध्यान रखना है और नॉर्मल JavaScript के साथ बेसिकली काइंड ऑफ मिक्सचर है, राइट, एक अलग सिंटेक्स का और आपके JavaScript और एचटीएमएल का, और आप टेम्पलेट प्रिपेयर कर पा रहे हैं, राइट, और हमारा बेसिकली यहाँ पे काम भी कर रहा है एग्जैक्टली, और आउटपुट भी आप देख सकते हो as expected normal HTML, right. तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू सो मच।